क्या आप जानते हैं कि आपके ID PROOF पे कितने सिम एक्टिव हैं? I think कि आप नहीं जानते होंगे। तो ये कैसे जान सकते हैं एंड ये जानना क्यों ज़रूरी है, जानने के लिए आज के इस वीडियो को इन तक देखिएगा।
तो आप।
वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके ID PROOF पे कितने सिम एक्टिव है, क्योंकि हो सकता है कहीं आपके ID PROOF से कोई फेक सिम एक्टिव हो एंड उस फेक सिम से कोई पर्सन फ्रॉड कर रहा हो, स्कैम कर रहा हो। अगर ऐसा हो रहा होगा तो आप अच्छी तरीके से फंस सकते हैं, बुरी तरीके से फंस सकते हैं। तो इसीलिए आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके ID PROOF पे कितने सिम एक्टिव हैं। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके ID PROOF पे कितने सिम एक्टिव हैं। अगर आपके ID PROOF से कोई फेक सिम एक्टिव है तो आप उसको कैसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं, आप उसको कैसे रिपोर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर डिवाइस में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है एंड सर्च बार पे टैप कर लेना है एंड यहाँ आपको टाइप कर लेना है tafcop, T A F C O P, tafcop type करने के बाद आप सर्च बार सर्च पे प्रेस कर लेंगे एंड सर्च पे प्रेस करते ही यहाँ से सबसे ऊपर में आपका जो पोर्टल शो करेगा tafcop कंज्यूमर का, उसको आप ओपन कर लेंगे एंड इसको ओपन करने के बाद आपका पोर्टल शो कर देगा। तो यहाँ से बहुत से स्टेट के नेम अभी यहाँ पे शो नहीं कर रहे हैं, बट बहुत से स्टेट में ये वर्क कर रहे हैं, बट यहाँ पे अपडेशन नहीं हुआ है। तो आप चेक कर लेंगे एक बार आपके स्टेट में वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो यहाँ से आपका इंटर मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से अपने मोबाइल नंबर को ऐड कर लेंगे जो आपके ID PROOF में रजिस्टर होना चाहिए एंड रिक्वेस्ट ओटीपी पे टैप कर लेंगे। रिक्वेस्ट ओटीपी पे टैप करते ही आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, उसको आप यहाँ से ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद वैलिडेट पे प्रेस कर लेंगे। वैलिडेट पे प्रेस करते ही आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपका list of mobile number से registered on your ID show कर देगा। तो यहाँ से मेरा स्विंग टू नंबर, तो मेरा यहाँ से टू नंबर शो कर रहा है जो कि मेरे ही दोनों मोबाइल नंबर हैं। तो मेरा कोई फेक नंबर नहीं है। अगर आपका कोई फेक नंबर है तो आप उसको चेक कर सकते हैं, यहाँ से मार्क कर सकते हैं एंड मार्क करने के बाद दिस इज़ नॉट माई पे प्रेस करके आप रिपोर्ट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा आपका फेक नंबर जो है, जो भी आपके ID PROOF पे फेक नंबर एक्टिव है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, उस पर रिपोर्ट हो जाएगा। तो इसी तरह से अगर आपके ID PROOF पे कोई फेक नंबर एक्टिवेट है तो आप उसको चेक करके, आप उसको मार्क करके आप रिपोर्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ से आपका लॉग आउट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप चेक करने के बाद आप पोर्टल से लॉग आउट पे प्रेस करके आप इस पोर्टल से एग्जिट हो जाएंगे, लॉग आउट हो जाएंगे। तो इसी तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपके ID PROOF पे कितने सिम एक्टिव है एंड अगर कोई फेक सिम एक्टिव है तो आप उससे डीएक्टिवेट कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ।